हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे हिंदी सौ अंक Bihar बोर्ड ट्वेल्थ क्लास। बात करेंगे गद्य खंड की। तो पहले गद्य खंड का अर्थ क्या होता है ये समझिए। गद्य खंड में आपको पढ़ना होता है कहानी, लेख, निबंध। तो फर्स्ट लेसन की बात करेंगे तो फर्स्ट लेसन आपका क्या है, बातचीत है। तो बातचीत से जितना भी महत्वपूर्ण प्रश्न है वो मैं आपको बताऊंगा। साथ ही साथ जितना भी प्रीवियस पेपर का क्वेश्चन आया हुआ है वो मैंने यहाँ पे लिख दिया है, तो आप वीडियो को ज़रूर अंत तक देखिएगा। एक एक क्वेश्चन आपके लिए इम्पोर्टेंट है। तो फर्स्ट पॉइंट आपका है कि बातचीत एक ललित निबंध है। देखिए, निबंध और ललित निबंध में ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है। तो बातचीत क्या है, एक ललित निबंध है जिससे भावनात्मक अनुभूति मिलती है। कैसी अनुभूति मिलती है? भावनात्मक, जिसमें दुख सुख जुड़ा हो उसको क्या बोलते हैं, भावनात्मक बोलते हैं। तो दो पॉइंट तो आपके यहीं से हो गए कि बातचीत क्या है भैया, तो एक ललित निबंध है। इससे कौन सी अनुभूति मिलती है, तो भावनात्मक अनुभूति मिलती है। दूसरे पॉइंट की बात करें तो निबंधकार का नाम बालकृष्ण भट्ट साहब जी हैं। ये आलोचक भी थे। अब आलोचक का अर्थ समझिएगा कि जो गुण और दोष दोनों बताए उसे क्या बोलते हैं, आलोचक। तीसरा पॉइंट है युग। युग की बात करें तो भारतेंदु युग, उस समय के मशहूर थे कौन, भारतेंदु हरिश्चंद्र साहब जी। तो युग की बात होगी तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, भारतेंदु युग। और काल पूछेगा तो आधुनिक काल यानी कि मॉडर्न टाइम की बात हो रही है। जन्म की बात करें 23 जून 1844। मेरे साथ बोलिए, जन्म 23 जून 1844, निधन 20 जुलाई 1914। जन्म मृत्यु बहुत बार पूछा गया है, तो जन्म 23 जून 1844, निधन कब, 20 जुलाई 1914। ठीक है, अब बात करते हैं निवास स्थान की, इलाहाबाद उत्तर प्रदेश। इलाहाबाद उत्तर प्रदेश निवास स्थान किनका है भाई, बालकृष्ण भट्ट साहब जी का। ठीक है, अगले पॉइंट की तरफ हम लोग बढ़े तो देखिए छठा पॉइंट आपका है कि माता, माता का नाम क्या, पार्वती देवी। पार्वती देवी जी के बारे में एक बात बताते हैं, सुसंस्कृत महिला। ठीक है, सुसंस्कृत महिला याद रखिएगा। माता का नाम पार्वती देवी। माता का क्या नाम है, पार्वती देवी है। पिताजी का नाम बेनी प्रसाद भट्ट, जो कि एक व्यापारी थे। बात करते हैं इनकी शिक्षा के बारे में। प्रारंभ में संस्कृत का अध्ययन किए। अठारह सौ सड़सठ में प्रयाग के मिशन स्कूल से एंट्रेंस की परीक्षा दिए। यहाँ से ये भी क्वेश्चन आपके पूछा जाता है कि प्रारंभ में किस विषय का अध्ययन किए, तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, संस्कृत। और अठारह सौ सड़सठ में प्रयाग के मिशन स्कूल से एंट्रेंस की परीक्षा दिए। ये पॉइंट आपका क्लियर हो गया। अब अठारह सौ उनहत्तर 1869 से 1875 तक प्रयाग के मिशन स्कूल में अध्यापन, ठीक है। तो अध्यापन के बारे में बात होगी तो अठारह सौ उनहत्तर से लेकर के 1875 तक, याद रखिएगा ये पॉइंट। अब बात करते हैं हम लोग रचनात्मक सक्रियता के बारे में। तो रचनात्मक सक्रियता क्या होता है, जैसे समझिएगा, प्रेरणा जो लिए थे किससे लिए थे? भारतेंदु हरिश्चंद्र साहब जी से ये प्रेरणा लिए थे। देखिए, भारतेंदु हरिश्चंद्र की प्रेरणा से हिंदी वर्धनी सभा प्रयाग की ओर से 1877 में हिंदी प्रदीप नामक मासिक पत्र निकालना क्या किए थे? प्रारंभ किए थे। अब इसी लाइन को हम लोग ऑब्जेक्टिव के रूप में पढ़ेंगे, देखिए कैसे। प्रेरणा किससे लिए भैया? भारतेंदु हरिश्चंद्र से। सभा का क्या नाम था? हिंदी वर्धनी सभा, प्रयाग में जो की है। पत्रिका का नाम हिंदी प्रदीप। यह पत्रिका कब निकाला गया? 1877 में। पत्रिका कितने वर्षों तक निकाली गई भैया? 33 वर्षों तक। तो देखिए सारा आपका ऑब्जेक्टिव क्लियर हो गया। तो फिर से एक बार हम लोग प्रैक्टिस कर लेते हैं। प्रेरणा किससे लिए थे? बोलिए मेरे साथ, भारतेंदु हरिश्चंद्र साहब जी से। सभा का क्या नाम था? हिंदी वर्धनी सभा। पत्रिका का नाम हिंदी प्रदीप। कब पत्रिका भाई प्रकाशित हुआ? 1877 में। पत्रिका कितने वर्षों तक निकला भैया? तो 33 वर्षों तक। ये पॉइंट याद रखिएगा। अब सबसे इम्पोर्टेंट आपका उपन्यास का ट्रिक, देखिए कितना सिंपल सा ट्रिक मैंने आप लोग के लिए बताया है, बिल्कुल याद हो जाएगा कि नूतन सौ कथा कराई सद्भाव से, गुप्त तरीके से यात्रा से, और दक्षिणा में क्या उसको मिला? घड़ी मिला। नूतन सौ कथा कराई सद्भाव से, मतलब अच्छा भाव से, लेकिन तरीका कैसा था? गुप्त तरीका से। और फिर उसके बाद क्या की? यात्रा की, और दक्षिणा में उसको क्या मिला था? घड़ी मिला था। तो एक एक पॉइंट को बढ़िया से समझिएगा। तो नूतन से हो जाएगा नूतन ब्रह्मचारी, नूतन यहाँ पे है तो नूतन से क्या हो जाएगा? नूतन ब्रह्मचारी। सौ से आपका हो जाएगा सौ अजान एक सुजान। कथा से हो जाएगा आपका कथा रहस्य कथा। सद्भाव से आपका हो जाएगा सद्भाव का अभाव। गुप्त से आपका क्या हो जाएगा? गुप्त वैरी। अब बचा क्या? यात्रा। यात्रा से हो जाएगा रसातल यात्रा। दक्षिणा से क्या हो जाएगा? उचित दक्षिणा। और घड़ी से क्या हो जाएगा? हमारी घड़ी। तो इसमें से कोई भी क्वेश्चन आपका पूछेगा, सबका सब क्या है? उपन्यास है। और इसका आंसर क्या हो जाएगा? बालकृष्ण भट्ट साहब जी।
तो ये आपको याद हो गया होगा। नूतन से नूतन ब्रह्मचारी, सौ से सौ अजान एक सुजान, कथा से हो जाएगा रहस्य कथा, सद्भाव से हो जाएगा सद्भाव का भाव, गुप्त से गुप्त वैरी, यात्रा से रसातल यात्रा, दक्षिणा से हो जाएगा उचित दक्षिणा, घड़ी से हो जाएगा हमारी घड़ी। ट्रिक है, आसान सा है, नूतन सौ कथा कराई, सद्भाव से कैसे गुप्त तरीके से यात्रा, और दक्षिणा में क्या मिला था, घड़ी मिला था। और ये सर आपका कोचिंग है Career Expert, जो कि इस बार का रिजल्ट है इंग्लिश 99 और डिस्ट्रिक्ट टॉपर। आप लोग जुड़े सर, वीडियो को ज़रूर देखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आपके लिए। अब बात करते हैं कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं पर। देखिए, रॉबिन्सन क्रूसो 16 साल जानवरों के बीच रहकर फ्राइडे के मुख से आवाज़ सुना। सोचिए इसको कैसा लगा होगा कि 16 साल तक जानवरों के बीच रहा और इसके बाद अचानक फ्राइडे के मुख से आवाज़ सुना। ठीक है, रॉबिन्सन क्रूसो किस कितने साल जानवरों के बीच रहा? 16 साल, 16 साल, याद रखिएगा ये पॉइंट। अब बात करते हैं भैया बेन जॉनसन के बारे में। तो इनका क्या स्टेटमेंट है कि बोलने से मनुष्य के रूप का साक्षात्कार होता है। बोलने से मनुष्य के रूप का क्या होता है? साक्षात्कार होता है। तो आंसर क्या हो जाएगा? बेन जॉनसन। देखिए, कभी-कभी ऑब्जेक्टिव में आपका पूछ लेगा कि बोलने से मनुष्य के रूप का साक्षात्कार होता है यह किसने कहा है, तो आंसर आपका हो जाएगा बेन जॉनसन। अगर पेपर में भूल गए तो मेरा एक ट्रिक याद रखिएगा, ब से बोलना और ब से बेन, तो ब इसमें भी है, ब इसमें भी है, सिंपल सा ट्रिक है। बोलने से मनुष्य के रूप का साक्षात्कार होता है, तो आंसर क्या हो जाएगा? बेन जॉनसन। अब बारी है एडिसन की। असल बातचीत सिर्फ दो लोगों के बीच होती है। असल बातचीत सिर्फ कितने लोगों के बीच होती है भैया? दो लोगों के बीच होती है। किसका कथन है? एडिसन का। पंद्रह नंबर बात करें, राम रमौवल का अर्थ क्या होता है? ऊपरी बातें। चार लोगों से अधिक की बातचीत को क्या बोलते हैं? राम रमौवल। और एक नोट जो कि व्याख्या के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, सच है जब तक मनुष्य बोलता नहीं उसका गुण दोष प्रकट नहीं होता है। ये लाइन जो आपका है एक्सप्लेनेशन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सच है जब तक मनुष्य बोलता नहीं उसका गुण दोष प्रकट नहीं होता। और एक क्वेश्चन आपका है कि संवाद में सबसे महत्वपूर्ण क्या है, तो आंसर आपका क्या हो जाएगा? आत्मीयता। क्या हो जाएगा? आत्मीयता। और दमयंती स्वयंवर किसकी रचना है, तो आंसर आपका हो जाएगा बालकृष्ण भट्ट साहब जी की। तो ये आपके हो गए इंपॉर्टेंट पॉइंट बातचीत से, ठीक है, जो कि एक ललित निबंध है जिससे भावनात्मक अनुभूति मिलती है। बालकृष्ण भट्ट साहब जी निबंधकार हैं, ये आलोचक भी थे। युग की बात होगी तो भारतेंदु युग और काल की बात होगी तो आधुनिक काल। और इस चैप्टर की तैयारी आप लोग बढ़िया से कीजिएगा क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन ज़रूर पूछे जाएंगे आपके। और ये गद्य खंड पार्ट वन है, सेकंड के लिए सर थोड़ा सा आप लोग वेट करें, वो वीडियो मैं वीडियो जल्दी से अपलोड कर दूंगा। दूसरे चैप्टर का नाम है उसने कहा था, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इस वीडियो को ज़रूर अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा क्योंकि बात पाँच अंक की है। तब तक के लिए ओके, धन्यवाद।